हरनौत विधानसभा से लगातार दो बार चुनाव हारने के कुछ हफ्ते बाद nitish kumar की पत्नी मंजू सिन्हा ने 20 जुलाई 1980 में निशांत को जन्म दिया। इंजीनियर लड़का देखकर कृष्ण नंदन सिन्हा ने अपनी पुत्री मंजू का विवाह यह सोचकर किया था कि इंजीनियर के घर जाएगी तो जिंदगी आराम से कटेगा। लड़का भी अच्छा स्वभाव का था। विवाह के समय दहेज में जो बाईस हजार रुपया दिया था, जिसे उसने लौटा दिया था, लेकिन विवाह के बाद तो उसके तेवर ही बदल गए थे। इंजीनियर की नौकरी छोड़कर निकम्मा बन गया था। नेता बनने की चाहत में घुमक्कड़ बन बैठा था। नमस्कार, मेरा नाम है mantan और आप देख रहे हैं BBSandesh की प्रस्तुति घुमक्कड़ nitish kumar। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के जीवन से जुड़ी संघर्ष की कहानी। लगातार दो चुनाव हारने के बाद nitish kumar अंदर से टूट चुके थे। थोड़ा बहुत जो जमा पूंजी था वह चुनाव प्रचार में खत्म हो गया था। nitish kumar के पिताजी बख्तियारपुर में आयुर्वेद की क्लिनिक चलाते थे, जिसकी आमदनी से घर का खर्चा चलता था। उनके गांव कल्याण बीघा में 16 बीघा के करीब पुश्तैनी जमीन था, जिससे साल भर खाने के लिए अनाज हो जाता था। विवाह के कुछ महीने बाद से ही nitish kumar का अपनी पत्नी के साथ मधुर रिश्ता खत्म हो गया था, जिसका कारण था कि उन्होंने इंजीनियरिंग की नौकरी छोड़कर राजनीतिक जीवन को अपना लिया था। एक छात्र आंदोलन में कुछ छात्रों ने अपनी इंजीनियर की डिग्री का छाया प्रति जलाया था, लेकिन nitish kumar ने आवेश में आकर अपनी डिग्री का मूल प्रति ही जला दिया था। इस हरकत की वजह से nitish kumar अपने लोगों की नज़रों में निकम्मा और घुमक्कड़ बन गए थे। ऐसी परिस्थिति में nitish kumar अपने परिवार की जिम्मेदारी अपने ऊपर लेने के काबिल नहीं थे। निशांत अपने नाना नानी की देखरेख में पल रहा था। nitish kumar अपने पुत्र से मिलने कभी-कभार भी जाया करते थे, जिसका कारण यह था कि nitish kumar को वहां जाने पर ऐसा लगता था जैसे परिस्थिति उन पर ताना मार रहा हो। nitish kumar अपने पिताजी के साथ बख्तियारपुर में ही रहते थे। पटना जाने के लिए वे ट्रेन से सफ़र करते थे। सफ़र के दौरान उनके साथ विजय कृष्ण भी यात्रा करते थे, जो अथमलगोला के रहने वाले हैं और राजपूत समाज से आते हैं। अथमलगोला बख्तियारपुर से एक स्टेशन पहले और 3-4 किलोमीटर पूरब है। विजय कृष्ण पटना जाने के क्रम में nitish kumar से पहले ट्रेन में चढ़कर बैठ जाते थे और nitish kumar के लिए एक सीट बख्तियारपुर तक बचा कर लाते थे। उस समय पटना के एग्जीबिशन रोड में एक मशहूर कॉफ़ी हाउस में इन नेताओं और कुछ पत्रकारों का अड्डा हुआ करता था।
जहां तय किया जाता था कि आज कहां, कब और किस जगह आंदोलन करना है। उस समय nitish kumar के खास मित्र नगेंद्र सिंह भी आज के इस बैठक में शामिल थे, जो पिछले हारे गए दो चुनाव में nitish kumar के लिए काम किया था। मायूस होकर नरेंद्र सिंह ने कहा, अब राजनीति से काम नहीं चलेगा, परिवार चलाना मुश्किल हो गया है, अब तो आपको एक बेटा भी हो गया है, हम सबको कुछ काम धंधा करना चाहिए। काफ़ी सोच विचार करने के बाद सबने मिलकर एक संगठन बनाया, जिसका नाम रखा गया बिहार बेरोजगार इंजीनियर संगठन, जिसका मांग था सरकारी ठेका में उन इंजीनियरों को प्राथमिकता देना जिन्होंने आपातकाल विरोधी आंदोलन में शामिल होकर अपना रोजगार गंवा दिया था। कुछ महीनों बाद इसी संगठन के बदौलत ठेकेदारी का काम लेने के लिए nitish kumar कागजात लेकर पटना के एक कार्यालय में गए हुए थे, जहां विजय कृष्ण से उनकी मुलाकात हुई। विजय कृष्ण को जब यह पता चला कि nitish kumar राजनीतिक छोड़कर ठेकेदारी का काम करने जा रहे हैं, तब उन्होंने nitish kumar के हाथ से कागजात लेकर फाड़ दिया और nitish kumar को अगला चुनाव लड़ने का सलाह दिया। यदि विजय कृष्ण ऐसा नहीं करते तो आज बिहार एक भावी मुख्यमंत्री से वंचित रह जाता। nitish kumar के मुख्यमंत्री बनने से पहले बिहार की जो स्थिति थी वह किसी से छुपा हुआ नहीं है। कागजात फाड़ने के बाद nitish kumar और विजय कृष्ण में बहस होने लगा। nitish kumar ने अपने पारिवारिक व्यवस्था के बारे में बताया। जब विजय कृष्ण ने कर्पूरी ठाकुर का जिक्र किया और nitish kumar को समझाया कि हमारी स्थिति कर्पूरी ठाकुर से खराब नहीं है, उन्होंने कभी पैसा बनाने के बारे में नहीं सोचा, उनके पीछे कुछ नहीं है, फिर भी वे संघर्ष करते हुए समाज सेवा करते रहे। बहस समाप्त होने के बाद दोनों के रास्ते अलग हो गए। अब विजय कृष्ण ट्यूशन पढ़ाने की नौकरी ढूंढने लगे और nitish kumar इधर-उधर के पत्र पत्रिकाओं आदि में लिखकर कुछ पैसा अर्जित कर लेते थे। nitish kumar के कॉलेज के दिनों में एक खास मित्र सुरेश शेखर हुआ करते थे, जो रिजर्व बैंक मद्रास में नौकरी करते थे। जब उन्हें यह बात पता चला कि उनका दोस्त nitish kumar खाली बैठा हुआ है, तब उन्होंने nitish kumar को अपने पास बुला लिया और nitish kumar लंबी यात्रा पर मद्रास चले गए। आगे की कहानी भी जारी रहेगा। नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और nitish kumar के संघर्ष भरे जीवन की यह कहानी आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। यदि आप इस संदेश को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यदि इस संदेश को आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक ज़रूर कीजिएगा।